नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं कि कठिनाई का अंग्रेजी अर्थ क्या होता है या फिर इसका अंग्रेजी मीनिंग क्या होता है। तो कठिनाई का अंग्रेजी मीनिंग होता है adversity, disaster, difficulty, distress, nodes. Adversity, disaster, difficulty, distress या फिर नोडस। यहाँ पे इसका पहला एग्जाम्पल है, I have difficulty in writing English. मुझे अंग्रेजी लिखने में कठिनाई होती है। यहाँ पे इसका दूसरा एग्जाम्पल है, mother finds it disaster to see without glasses. Mother finds it disaster to see without glasses. चश्मे के बिना माँ को देखने में कठिनाई होती है। चश्मे के बिना माँ को देखने में कठिनाई होती है। तो यहाँ पर कठिनाई का अंग्रेजी मतलब या फिर अंग्रेजी अर्थ हुआ एडवर्सिटी, डिजास्टर, डिफ़िकल्टी, डिस्ट्रेस या फिर नोडस। तो इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि नए नए वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।